गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, आज हम आ, किसी भी फिजिक्स लैब में यूज़ होने वाला जो कि एक मिनिमम लेंथ को नापने के लिए जो हम यूज़ करते हैं Vernier Calipers, आज हम Vernier Calipers का Least Count अर्थात उसका अल्पतमांक और उससे रीडिंग लेना हम यहाँ सीखेंगे। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये एक ऐसा डिवाइस है जो कि आ, आ, बहुत मिनिमम रेंज को हमारा मेज़र कर सकता है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये वर्नियर स्केल कहलाता है और वर्नियर स्केल में दो तरह के स्केल हैं। पहला ये आप जो स्केल देख पा रहे हैं ये स्केल जो है ये मेन स्केल कहलाता है और दूसरा जो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं बड़ी क्लियर स्पष्टता के साथ ये जो ये जो स्केल है ये जो वर्नियर स्केल कहलाता है। आप देख पा रहे हैं कि ये जो मेन स्केल है ये एक सेंटीमीटर है और एक सेंटीमीटर हमारे पास दस डिवीज़न में बटा हुआ है, इसलिए मेन स्केल के एक सिंगल डिवीज़न की वैल्यूज़ जो है वो पॉइंट वन सेंटीमीटर हो गई। यहाँ पर वर्नियर के कुल खानों की संख्या यदि आप गिनेंगे तो ये टेन है। अब इसका Least Count जो निकालते हैं वो Least Count कैसे निकालते हैं, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि इसका Least Count निकालने के लिए जो है Least Count के लिए आपको मेन स्केल के एक भाग का मान, जहाँ पर मैंने पॉइंट वन सेंटीमीटर है और टोटल वर्नियर के कुल खानों की संख्या टेन अर्थात पॉइंट ज़ीरो वन सेंटीमीटर, ये इसका Least Count हो गया। तो इस तरह से वर्नियर स्केल में जो अब जो हमारी पार्ट होती है वो कैसे लिया जाता है कि सपोज़ मैं मैंने एक ये लिया और इसका मुझे डायमीटर निकालना है या इसकी मोटाई निकालनी है। सो मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ इस तरह से। आ, मैंने ये खोला, इसको इस तरह से ये खोला मैंने और मैंने इसको ये लिया। ये आप देख सकते हैं मैंने इसको ले लिया है पूरी तरह से और मैं इसको इस तरह से ले आऊँ। अब ये मैंने इसको लिया, यहाँ आप देखिए, आप देख सकते हैं कि ये इसका जो पहला वर्नियर का जो पहला वाला है मेन स्केल के कौन से भाग को टच कर रहा है। यहाँ देखिए ये वन सेंटीमीटर है तो ये पॉइंट एट सेंटीमीटर पर है, तो मेन स्केल का जो पार्ट हो जाएगा वो पॉइंट एट सेंटीमीटर होगा। उसके बाद आप बारीकी से पहले डिवीज़न से आप देखते चले जाइए कि कौन सा डिवीज़न इन टेन डिवीज़न में से कौन सा डिवीज़न मेन स्केल के किसी भी डिवीज़न से एग्जैक्टली मिल रहा है। तो मैंने यहाँ पर प्रॉपरली जो मैं देख पा रहा हूँ, ये देख पा रहा हूँ कि पहला डिवीज़न नहीं मिल रहा है, दूसरा डिवीज़न भी नहीं मिल रहा है, तीसरा डिवीज़न भी नहीं मिल रहा है, फोर्थ डिवीज़न जो है वो एग्जैक्टली जो है मेन स्केल के डिवीज़न से मुझे मिलता हुआ दिखाई दे रहा है।
इसलिए चूंकि इसका लीस्ट काउंट था पॉइंट ज़ीरो वन, सो हम फोर का मल्टीप्लिकेशन करेंगे पॉइंट ज़ीरो वन से, तो वर्नियर की जो रीडिंग हो जाएगी पॉइंट ज़ीरो फोर और मेन की रीडिंग हो जाएगी पॉइंट एट। सो यहाँ पर आ, जो मेन स्केल आएगा, मेन की स्केल की रीडिंग हो जाएगी पॉइंट एट सेंटीमीटर और प्लस वर्नियर की हो जाएगी फोर इंटू पॉइंट ज़ीरो वन का मैं मल्टीप्लिकेशन करूँगा और इस तरह से हो जाएगा पॉइंट ज़ीरो फोर सेंटीमीटर। और इस तरह से टोटल जो वैल्यूज़ हो जाएगी रीडिंग की पॉइंट एट फोर सेंटीमीटर। और इस तरह से हमने टोटल डायमीटर निकाल लिया और फिर उसका हाफ करने से हमारा रेडियस निकल जाएगा। इसलिए ये जो वैल्यू है पॉइंट ज़ीरो वन सेंटीमीटर तक के रेंज को ये रीड कर सकता है। और फिर से मैं रिपीट कर दूं कि इसके मेन स्केल और वर्नियर स्केल दोनों होते हैं। मेन स्केल की रीडिंग वो होती है कि वर्नियर का पहला वाला भाग जहाँ पर होता है उसको हम रीड करते हैं। दूसरी बात, वर्नियर के पढ़ने के लिए जो एग्जैक्टली कोई भी डिवीज़न, इन टेन डिवीज़न में से जो भी डिवीज़न मेन स्केल के किसी भी डिवीज़न से एग्जैक्टली मिलता है, उस नंबर ऑफ डिवीज़न से हम इसके लीस्ट काउंट का मल्टीप्लिकेशन ले लेते हैं और इस तरह से हम उसकी रीडिंग पढ़ते हैं। अब मैं आपको लेकर आऊँ Screw Gauge पर। ये है Screw Gauge जो कि और अधिक फाइन ऑब्जर्वेशन हमारा करता है। मैं इसे सीधा कर दूं। यहाँ पर भी आप देख पा रहे हैं इस Screw Gauge में ये इसका मेन स्केल कहलाता है, ये इसका मेन स्केल कहलाता है, ये, ये इसका मेन स्केल कहलाता है। यहाँ आप देख पा रहे हैं कि पॉइंट फाइव सेंटीमीटर जो है यहाँ पर फाइव डिवीज़न में डिवाइड हुआ है, इसलिए एक डिवीज़न की वैल्यूज़ जो होगी ये point, point five half centimetre है, ये लेंथ जो आपका हाफ सेंटीमीटर है और ये फाइव डिवीज़न्स में यहाँ डिवाइड हुआ है, इसलिए एक डिवीज़न की वैल्यूज़ हो जाएगी पॉइंट फाइव अपान फाइव, अर्थात एक डिवीज़न की वैल्यूज़ पॉइंट फाइव अपान फाइव, तो पॉइंट वन सेंटीमीटर का हमारे पास मेन स्केल का एक डिवीज़न की वैल्यूज़ होगी। आप यहाँ देख पा रहे हैं कि ये वर्नियर स्केल है और जिसमें टोटल हमारे डिवीज़न्स जो हैं वो हंड्रेड हैं, कि टोटल डिवीज़न्स यहाँ पर हंड्रेड हैं। अब इसको बहुत ही इसका लीस्ट काउंट कैसे करेंगे, जैसे इस वर्नियर स्केल का लीस्ट काउंट आ जाएगा मेन स्केल के एक पार्ट का मान बटा कुल number of division in the vernier scale. चूँकि यहाँ पर मेन स्केल के एक डिवीज़न की वैल्यू है point one, so point one upon hundred, अर्थात इस वर्नियर Screw Gauge का जो लीस्ट काउंट है वो है पॉइंट वन अपान हंड्रेड अर्थात पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन सेंटीमीटर। यहाँ पर मेरे पास एक दूसरा Screw Gauge भी है, ये ज़्यादा सेंसिटिव है। देखिए ये क्यों सेंसिटिव हो गया, क्योंकि यहाँ पर यहाँ पर जो ये फाइव सेंटीमीटर जो है, पॉइंट फाइव सेंटीमीटर अर्थात हाफ सेंटीमीटर, ये टेन डिवीज़न्स में डिवाइड है, जबकि इससे पहले वाले Screw Gauge में ये पॉइंट फाइव सेंटीमीटर फाइव डिवीज़न में था, तो इसकी वैल्यूज़ जो थी वो पॉइंट वन की थी, लेकिन अब यहाँ पर ये ज़्यादा सेंसिटिव हो गया क्योंकि पाँच पॉइंट फाइव सेंटीमीटर अर्थात हाफ सेंटीमीटर टेन डिवीज़न्स पर है, इसलिए पॉइंट फाइव अपॉइंट टेन अर्थात इसका जो सिंगल वैल्यूज़ जो होगी पॉइंट ज़ीरो फाइव की होगी। ऑब्वियसली यहाँ पर इसके डिवीज़न टोटल हंड्रेड है, इसलिए इसका लीस्ट काउंट हो जाएगा पॉइंट ज़ीरो फाइव अपान हंड्रेड अर्थात point zero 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 five centimetre. तो ये जो Screw Gauge है, इस Screw Gauge की बजाय ज़्यादा सेंसिटिव हो गया। अब इसकी रीडिंग लेने के लिए सपोज़ मैंने ये वायर मैंने लिया है, इस वायर का रीडिंग लेने के लिए मैं इसे इस तरह से रखता हूँ और अब मैं इसे क्लोज़ करता हूँ यहाँ से, और जैसे ही ये इस पर क्लोज़ हो गया आप देख पा रहे हैं। अब मैं इसकी रीडिंग पर आऊँगा। यहाँ पर आप देखिए स्पष्टता के साथ मैं फोकस करने की कोशिश कर रहा हूँ कि मेन स्केल में मुझे कितने डिवीज़न दिखाई दे रहे हैं। मेन स्केल में एक डिवीज़न मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं मेन स्केल में एक सिंगल डिवीज़न मुझे दिखाई दे रहा है, ये देखिए सिंगल डिवीज़न दिखाई दे रहा है और एक डिवीज़न की वैल्यू है point zero five, so point zero five हो जाएगी। फिर मुझे देखना है कि ये जो ये है एग्जैक्टली कितने डिवीज़न पर है, ये लाइन जो है कितने डिवीज़न पर, ये फिफ्टी और ये फिफ्टी टू पर है। सो इसका जो लीस्ट काउंट है point zero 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 five centimetre, मैं उसे फिफ्टी से मल्टीप्लाई कर दूंगा और वो वर्नियर की रीडिंग हो जाएगी और मेन की रीडिंग हो जाएगी हमारी point zero five. So the total जो, अ, मेरी वैल्यूज़ आएगी वो मेन की यहाँ पर आ जाएगी पॉइंट, चूँकि एक डिवीज़न था और एक डिवीज़न की वैल्यूज़ थी तो this is the point five centimetre plus vernier के लिए तो आपका आ जाएगा फिफ्टी फोर डिवीज़न्स वर्नियर के थे और इसका जो लीस्ट काउंट था point zero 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 five. So इसका जो वैल्यूज़ है इस वैल्यूज़ पर ये हो गया वर्नियर का रीडिंग और ये हो गया मेन स्केल का रीडिंग, ये दोनों का हो गया टोटल जो वैल्यूज़ आएगी वही हमारा इस तार का जो है वो डायमीटर होगा और फिर उसका हाफ करके हम उसका, अ, अ, रेडियस हम निकाल सकते हैं। तो इस तरह से आज आपने, अ, वर्नियर पर और Screw Gauges पर काम करना और उसका लीस्ट काउंट और उस पर रीडिंग कैसे ली जाती है ये आपने सीखा है। Thank you.